नमस्कार, भारत के पहले mobile news channel Metro TV में आपका स्वागत है। मैं हूं अनामिका। इस खास न्यूज बुलेटिन में खबरों का सिलसिला शुरू करने से पहले एक नजर आज की हेडलाइंस पर।
अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति हामिद करजई बोले, आईएसआई को बढ़ावा दे रहा है पाकिस्तान। बलूचिस्तान पर की पीएम मोदी के बयान की प्रशंसा। आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने की हिंदुओं से ज्यादा बच्चे पैदा करने की अपील। कहा, दूसरे धर्म वाले जब इतने बच्चा पैदा कर रहे हैं तो आपको किसी कानून ने रोक रखा है क्या? नई पार्टी बना सकते हैं नवजोत सिंह सिद्धू। आम आदमी पार्टी समेत सभी पार्टियों के बागी हो सकते हैं शामिल। केजरीवाल ने पंजाब में पार्टी का सीएम उम्मीदवार बनाने से किया है इनकार। बिहार में बाढ़ से बिगड़े हालात, लाखों लोगों का पलायन जारी। पटना को जोड़ने वाले कई राजमार्ग हुए बंद। एनडीआरएफ की पांच टीम चेन्नई से पटना पहुंची। और रियो ओलंपिक में देश का सिर गर्व से ऊंचा करने वाली PV Sindhu परिणामों की बारिश। अब तक तेरह करोड़ से ज्यादा के इनाम की घोषणा। भारत लौटते हैं बीएमडब्ल्यू कार का मिलेगा तोहफा।
और अब देखते हैं आज की कुछ और बड़ी खबरें।
आरएसएस प्रमुख मोहन भागवत ने हिंदू से ज्यादा बच्चा पैदा करने की अपील की है। शनिवार को आगरा में आयोजित एक कार्यक्रम में भागवत ने कहा कि दूसरे धर्म वाले जब इतने बच्चा पैदा कर रहे हैं तो क्या आपको किसी कानून ने रोक रखा है? भागवत यहां विश्वविद्यालय और महाविद्यालय शिक्षक सम्मेलन को संबोधित कर रहे थे। मोहन भागवत ने कहा कि आप लोग कह रहे हैं कि उनकी जनसंख्या बढ़ रही है। इस पर उन्होंने कहा कि हिंदुओं को किसने रोका है। सम्मेलन में भाग लेने आए टीचर ने मोहन भागवत से सवाल करते हुए शिक्षा में बदलाव की बात करने के साथ-साथ आरक्षण व्यवस्था खत्म करने के भी सवाल किए हैं। अध्यापकों द्वारा किए गए सवालों का जवाब देते हुए सरसंघचालक मोहन भागवत ने कहा कि व्यवस्था बदलने के लिए खुद में बदलाव लाना होगा। नवजोत सिंह सिद्धू के आम आदमी पार्टी में जाने के अवसर लगभग खत्म हो चुके हैं। दिल्ली के मुख्यमंत्री अरविंद केजरीवाल ने उन्हें पंजाब में आपका सीएम उम्मीदवार बनाए जाने से इनकार कर दिया है। इसके चलते अब सिद्धू परेशान है कि अगला कदम क्या उठाया जाए। एक विकल्प ये भी बताया जा रहा है कि अपनी पार्टी का ऐलान कर सकते हैं। इसमें सभी पार्टियों के असंतुष्ट नेताओं को शामिल किया जा सकता है। आपके असंतुष्ट नेता भी इसमें जा सकते हैं। हालांकि अलग पार्टी बनाना केवल शुरुआती विचार है। गौरतलब है कि सिद्धू ने जुलाई में राज्यसभा की सदस्यता से इस्तीफा दे दिया था। हालांकि वे बीजेपी में बने हुए थे। अफगानिस्तान के पूर्व राष्ट्रपति हामिद करजई ने बलूचिस्तान में मानवाधिकारों के हालात पर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी की टिप्पणी की प्रशंसा की है। उन्होंने कहा कि वहां पाकिस्तान सरकार द्वारा समर्थित चरमपंथियों के हाथों क्षेत्र के लोगों को प्रताड़ित किया जा रहा है। करजई ने कहा, अफगानिस्तान और भारत बहुत लंबे समय से पाकिस्तान पर अपनी टिप्पणियों को लेकर बहुत गंभीर रहे हैं। निश्चित रूप से हमें बात करने की जरूरत है क्योंकि हम एक मंच पर हैं। उन्होंने कहा, बलूचिस्तान में पाकिस्तानी सरकारी तंत्र द्वारा समर्थित चरमपंथी वहां के लोगों को बहुत प्रताड़ित कर रहे हैं। करजई ने यह भी कहा कि भारत ने कुछ सावधानी के साथ अफगानिस्तान से जुड़े मुद्दे को स्पर्श किया है। गंगा के जलस्तर में लगातार वृद्धि होने से बिहार में बाढ़ की स्थिति हुई भयावह हो गई है। पिछले 12 घंटे में सड़कों तक बाढ़ का पानी पहुँच गया है। वहीं हाजीपुर बछवारा मार्ग पर नौका का परिचालन कर लोगों तक राहत पहुँचाने का काम जारी है। फतुआ बख्तियारपुर रोड पर पानी चढ़ गया है। एनआईटी पटना के पास पाँच इंच पानी बढ़ा है। दानापुर के पुरानी पानापुर दियारा में लोग पानी से घिरे हुए हैं। समस्तीपुर में डेढ़ दर्जन पंचायतों में लाखों लोग बाढ़ में फंसे हुए हैं। लोगों को सुरक्षित निकाल पाने में प्रशासन विफल नजर आ रहा है। बाढ़ का पानी घरों तक पहुँचने की वजह से लाखों लोग सुरक्षित क्षेत्र की ओर से तेजी से पलायन कर रहे हैं। पटना एयरपोर्ट पर एनडीआरएफ की टीम पहुँच गई है। कुल पाँच टीम है जिसमें 250 सदस्य हैं। ये सभी टीम चेन्नई से आई है। बाढ़ प्रभावित इलाके में तुरंत टीम जाएगी। ओलंपिक में सिल्वर मेडल जीतकर देश का सिर गर्व से ऊँचा करने वाली बैडमिंटन खिलाड़ी PV Sindhu पर धनवर्षा हो रही है। विभिन्न राज्य सरकारों संस्थाओं की ओर से उनके लिए अब तक तेरह करोड़ रुपए से ज्यादा के इनाम की घोषणा हो चुकी है। तेलंगाना सरकार ने सिंधु को पाँच करोड़, जबकि आंध्र प्रदेश ने तीन करोड़ और दिल्ली सरकार ने दो करोड़ रुपए देने की घोषणा की है। यही नहीं, बीपीसीएल ने पिचहत्तर लाख, हरियाणा सरकार ने पचास लाख, बीएआई ने पचास लाख, एआईएफएफ ने सिंधु के लिए पाँच लाख रुपए के इनाम की घोषणा की है। इनके अलावा बीएमडब्ल्यू कार, महिंद्रा की एसयूवी, 2000 वर्ग गज जमीन आदि की घोषणाएँ भी हो चुकी है। उनके रियो से वापस लौटने पर अभी और भी कई पुरस्कारों की झड़ी लगने की उम्मीद की जा सकती है। रियो में 16 दिन और 115 एथलीट्स के हिस्सा लेने के बाद भारत के खाते में दो पदक है। इस ओलंपिक में तीसरे पदक के लिए हमारी आखिरी उम्मीद पहलवान योगेश्वर दत्त है। अभी तक मिले दोनों पदक महिलाओं ने दिलाए हैं। इसके अलावा दो और महिलाओं ने इतिहास रचा है। ललिता बाबर उन्नीस सौ चौरासी में पीटी उषा के बाद पहली भारतीय महिला है जो एथलेटिक्स के ट्रैक एंड फील्ड इवेंट के फाइनल में पहुँची, मतलब 32 साल बाद। इस बीच उन्होंने निजी रिकॉर्ड और 3000 मीटर महिला स्टीपल चेज में राष्ट्रीय रिकॉर्ड भी बनाया। इनके अलावा दीपा कर्माकर ने इतिहास रचा। सबसे पहले जिम्नास्टिक्स में ओलंपिक्स के लिए क्वालिफाई करके और फिर वॉल्ट इवेंट के फाइनल में जगह बनाकर वो चौथे स्थान पर आई। लेकिन इस प्रदर्शन ने दुनिया में खेलों के सबसे बड़े स्टेज पर जिम्नास्टिक्स और भारत को एक साथ जोड़ दिया। भारतीय कनाडाई सिख सांसद बरदीश छग्गड़ को कनाडा के हाउस ऑफ कॉमन में सरकार का नया नेता नामित किया गया है। वो देश में सदन की पहली महिला नेता बनी है। वाटरलू से सांसद 36 वर्षीय छग्गड़ लघु व्यापार एवं पर्यटन मंत्री है। वो भारतीय मूल के उन उन्नीस उम्मीदवारों में शामिल है जो पिछले साल के आम चुनाव में जीते थे। छग्गड़ ने संवाददाताओं से कहा, ये शानदार अवसर है। मैं अपनी पूरी जिंदगी राजनीतिक प्रक्रिया में शामिल रही हूँ।
मैं जानती हूं कि लोकतंत्र को कैसा दिखना चाहिए। लोकतंत्र का कनाडा के लोगों के साथ जुड़ाव है। यही हमारे प्रधानमंत्री का नेतृत्व है और इसलिए पूरी सरकार का रुख कनाडा के लिए काम करने का होगा। आपको बता दें कि वो डोमिनिक लेब्लांक का स्थान लेने जा रही है। कनाडा के प्रधानमंत्री जस्टिन ट्रूडो ने उम्मीद जताई कि छग्गड़ एक समर्थ उत्तराधिकारी साबित होंगी। बीजेपी अध्यक्ष अमित शाह को शनिवार को गोवा आरएसएस प्रमुख सुभाष वेलिंगकर की अगुवाई वाले संगठन के सदस्यों ने काले झंडे दिखाए। संगठन प्राथमिक स्कूलों में क्षेत्रीय भाषाओं को शिक्षा का माध्यम बनाने की पैरवी कर रहा है और राज्य में अंग्रेजी माध्यम के स्कूलों में सरकारी अनुदान रोकने की भी मांग कर रहा है। ये घटना तब हुई जब अमित शाह पणजी के पास में बीजेपी कार्यकर्ता की एक सभा को संबोधित करने के लिए जा रहे थे। भारतीय भाषा सुरक्षा मंच वेलिंगकर की अगुवाई वाला संगठन है। यह अंग्रेजी माध्यम के स्कूलों को सरकारी अनुदान को वापस लेने की मांग कर रहा है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नेपाल के साथ दोस्ती के पारंपरिक रिश्तों को और बेहतर बनाने का संकल्प जताते हुए वहां के नए प्रधानमंत्री पुष्प कमल दहल प्रचंड को भारत की यात्रा पर आमंत्रित किया है। पीएम मोदी ने नेपाल के उप प्रधानमंत्री और गृह मंत्री बिमलेंद्र निधि के मार्फत ये आमंत्रण दिया। प्रधानमंत्री कार्यालय के एक बयान में बताया गया है कि मुलाकात के दौरान पीएम मोदी ने प्रचंड के नेतृत्व वाली नई सरकार को अपनी शुभकामनाएं दी और अपनी सुविधा अनुसार भारत की जल्द से जल्द यात्रा पर आमंत्रित किया। पीएम मोदी ने कहा कि भारत और नेपाल के बीच के रिश्ते सिर्फ दो सरकारों के बीच नहीं बल्कि दोनों देशों के लोगों के बीच है और भारत नेपाल के लोगों के साथ दोस्ती और पारिवारिक रिश्तों के इस पारंपरिक बंधन को मजबूत करने के लिए प्रतिसंकल्पबद्ध है। अफगानिस्तानी प्रदर्शनकारियों के एक समूह ने चमन स्थित बाब ए दोस्ती द्वार पर हमला कर दिया और पाकिस्तानी ध्वज जला दिया। इसके बाद पाकिस्तान ने अफगानिस्तान के साथ सटी अपनी सीमा अनिश्चित काल के लिए बंद कर दी है। परिणाम स्वरूप दोनों देशों के बीच व्यापार लादान में शामिल और अफगानिस्तान में नाटो बलों को जरूरी सामान की आपूर्ति करने वाले ट्रकों की आवाजाही रुक गई है। सूत्रों ने कहा कि अपने देश का सत्तानवे स्वतंत्रता दिवस मना रहा अफगानी नागरिक बड़ी संख्या में सीमा पार स्पिन बोल्दक शहर की सड़कों पर मार्च करने के बाद मैत्री द्वार के पास एकत्रित हुए थे। उनके हाथों में बैनर और तख्तियां थी जिन पर पाकिस्तानी विरोधी नारे लिखे थे। पंजाब के मुख्यमंत्री प्रकाश सिंह बादल ने आज दोबारा दोहराया कि चंडीगढ़ पर केवल पंजाब का हक है और कांग्रेस ने राज्य से बड़ा भेदभाव करके इसे राज्य से छीना है। बादल ने यहां संत हरचंद सिंह लोंगोवाल की इकतीसवीं बरसी के मौके पर राज्य स्तरीय श्रद्धांजलि समारोह में पत्रकारों से बातचीत में कहा कि देश में कहीं भी और ऐसी मिसाल नहीं है जहां किसी राज्य को उसकी राजधानी से बेमुख किया गया हो, लेकिन पंजाब के साथ बड़ी ज्यादती करते हुए कांग्रेस की केंद्र में रही सरकार ने चंडीगढ़ को उसे नहीं दिया, जबकि 1980 के दशक में तत्कालीन प्रधानमंत्री ने इस संबंध में लोकसभा में घोषणा भी कर दी थी। बादल ने कहा, कोई इस तथ्य से इनकार नहीं कर सकता है कि मूल राज्य पंजाब का उसकी राजधानी शहर चंडीगढ़ पर पूर्ण अधिकार है।
वित्त मंत्री अरुण जेटली ने नरसिम्हा राव पर निशाना साधा है। जेटली ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री नरसिम्हा राव कोई बड़े आर्थिक उदारवादी नहीं थे और उन्होंने नेहरूवादी अर्थव्यवस्था की विफलता के चलते मजबूरी में सुधारों की शुरुआत की थी। उनके मुताबिक नेहरूवादी अर्थव्यवस्था से भारत पीछे रह गया था, जबकि उसके दक्षिण पूर्व एशियाई सहयोगी आगे निकल गए थे। जेटली ने कहा कि सरकार द्वारा लिए गए कर्ज का भुगतान नहीं कर पाने की स्थिति से बचने के लिए राव नेहरूवादी सोच से बाहर निकलने के लिए मजबूर थे, जिनके शासनकाल में उन्नीस सौ इक्यानवे में आर्थिक सुधारों की शुरुआत हुई। जेटली ने कहा कि नरसिम्हा राव कोई बड़े आर्थिक सुधारक या बड़े आर्थिक उदारवादी नहीं थे। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने पीएम नरेंद्र मोदी पर निशाना साधा है। ममता ने मोदी सरकार को तानाशाह जैसा बताया। उन्होंने कहा, मोदी सरकार के आते ही देश में आपातकाल से भी बदतर हालात पैदा हो गए हैं। नाराज ममता ने नीति आयोग का लेटर लहराते हुए मीडिया कर्मियों से ये बात कही। ममता ने सहयोगी संघवाद का जिक्र करते हुए कहा, वे वास्तव में राज्य और लोकतंत्र को डरा रहे हैं। ये कुछ और नहीं तानाशाही है। मैं जानना चाहती हूँ, क्या वे लोग देश में राष्ट्रपति प्रणाली वाली सरकार चला रहे हैं? उन्होंने कहा, मैंने अब तक इतनी घमंडी सरकार नहीं देखी। यही कारण है कि जम्मू कश्मीर और पाकिस्तान का मुद्दा भी तबाही का रूप लेता जा रहा है। गुजरात के सुरेंद्र नगर जिले में 2012 में पुलिस गोलीबारी में दलितों की मौत के मामले में राज्य सरकार ने विशेष जांच दल बनाया है। एसआईटी का गठन ऐसे समय में किया गया है जब सोमवार को गांधीनगर में एक दलित सम्मेलन होने वाला है। दलित संगठन अपने समुदाय पर हो रहे अत्याचारों को लेकर राज्य सरकार को ज्ञापन सौंपेंगे। ऐसे में एसआईटी के गठन को सरकार की तरफ से दलितों का गुस्सा शांत कराने की कोशिश माना जा रहा है। ऊना में दलित युवकों की पिटाई के बाद दलितों का तीसरा सम्मेलन गांधीनगर में होने जा रहा है। आपको बता दें कि 2012 में सुरेंद्र नगर के थानगढ़ में एक मेले में दलित और कुछ सवर्णों में झगड़ा हुआ था। जब दलित इस मामले की शिकायत लेकर थानगढ़ पुलिस थाने गए तो दलित और पुलिस के बीच झड़प हो गई, जिसमें दो नाबालिगों समेत तीन दलितों की मौत हुई थी। बॉलीवुड सुपरस्टार सलमान खान और सिंगर अरिजीत सिंह का कोल्ड वार कुछ ही दिनों पहले खूब सुर्खियों में था। हाल ही में मीडिया में आई खबरों के अनुसार दोनों के बीच अब सब ठीक हो गया है। इसके साथ ही अरिजीत सलमान की फिल्म ट्यूबलाइट में एक सोलो गाना गा सकते हैं। फिल्म में सलमान के साथ चाइनीज एक्ट्रेस जूहू नजर आएंगी। सलमान को लेकर अरिजीत का कहना है कि वो हमेशा से सलमान के फैन हैं। बता दें कि कुछ समय पहले अरिजीत ने फेसबुक पर एक खुला खत लिखकर सलमान से माफी मांगी थी और गुजारिश की थी कि उनका गाना फिल्म सुल्तान में रहने दे। जब इसका कोई जवाब नहीं मिला तो अरिजीत ने सलमान के घर जाकर भी उनसे माफी मांगी, लेकिन इसका भी कोई असर नहीं हुआ। इससे पहले एक अवार्ड फंक्शन के दौरान सलमान और अरिजीत के बीच छोटी सी नोकझोंक हुई थी जो मजाकिया थी। कहा जा रहा था कि सालों पहले हुई इस बात को शायद सलमान दिल से लगाकर बैठे रहे, इसलिए पहले किक और फिर सुल्तान से अरिजीत का गाना हटवा दिया था, लेकिन लगता है अब सलमान ने अरिजीत को माफ कर दिया है।
खबरों के सफर में फिलहाल इतना ही। देश और दुनिया की पल पल की खबरों के लिए जुड़े रहिए मेट्रो टीवी के साथ।